हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज मेरे पास है जियो का F220B phone, जिसमें कि प्रॉब्लम क्या है, इसमें जो सिम है वो इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम है। तो आज की इस वीडियो में इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं, वो भी मास्टर जंपर की मदद से, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंप्लीट देखना है और इसमें आपको मैं मास्टर जंपर बताने वाला हूँ, जिससे अगर आपके पास अगर कोई ऐसा फ़ोन आता है jio f220 जिसमें कि सिम इंसर्ट की प्रॉब्लम है, तो आप उसे कैसे सॉल्व करोगे वो आपको मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फ़ोन को यहाँ पे मैंने पहले से खोल के रखा हुआ और सिम को निकाल के और यहाँ पे हम चेक करेंगे मल्टीमीटर की मदद से। जो सिम की जो ट्रैक है वहाँ पांचों ट्रैक को एक बार हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से, इन पर रीडिंग आती है या नहीं, ठीक है। तो मल्टीमीटर को हमने डायोड मोड पे सेट किया हुआ है और मल्टीमीटर के आप बिप पे मत जाना, रीडिंग पे ध्यान देना, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रीडिंग आ रही है 610, ठीक है। और यहाँ पे भी 608 आ रही है, यहाँ पे 608 आ रही है, 703 आ रही है यहाँ पे, और यहाँ पे कोई भी हमें रीडिंग देखने को नहीं मिल रही है, ठीक है। तो ये आपने यूट्यूब पे देखा होगा कई बार, आपको यहाँ पे जंपर करके दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ पे जंपर करके दिखाया गया है और यहाँ पे, ठीक है। जबकि यहाँ से यहाँ तक के आप देख रहे हैं मल्टीमीटर में जो कनेक्शन है इसके वो तो ओके है। तो आप वहाँ से अगर इधर जंपर करोगे तो तब भी आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होने वाला है, ठीक है। देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ फिर से एक बार ट्राई करके। ये देखो यहाँ पे बीप कर रहा है, रीडिंग ज़ीरो हो गई है। तो इसके कनेक्शन यहाँ तक तो आ रहे हैं, ठीक है ना। ये रजिस्टर पे भी आ रहे हैं, ठीक है, रजिस्टर भी ओके है, यहाँ तक कनेक्शन इसके आ रहे हैं, बट फिर भी इस पर रीडिंग नहीं आ रही है, ठीक है। तो अब मैं आपको इसका जो मास्टर जंपर है वो दिखाता हूँ कि इसको आपको जंपर कहाँ से कर, करना है, ठीक है। ये सीपीयू के ऊपर जो टीन की जो पतरी लगी होती है ये मैं पहले से काट चुका हूँ, आप लोग आराम से काट लेना सावधानी से बिना टूट फूट के, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो कैपेसिटर लगा इसकी जो पॉजिटिव लाइन है ये यहाँ से आपको जंपर उठा के सीधा यहाँ पे लेके आना है, ठीक है। यहाँ से एक सीधा जंपर उठा के आपको वहाँ तक लेके जाना है। इससे जो इसकी जो ट्रैक जो मिस हुई थी वो यहाँ तक इसके जो कनेक्शन है वो आ जाएंगे, ठीक है। तो मल्टीमीटर से एक बार हम इसकी भी यहाँ पे रीडिंग चेक कर लेंगे कैपेसिटर पे। देख सकते हैं यहाँ पे आ रही है चार चार सौ छप्पन पचपन, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे रीडिंग नहीं आ रही है, तो ठीक है, वहाँ से हम सीधा एक जंपर यहाँ तक उठाएंगे। तो चलिए फटाफट से जंपर कर देते हैं। और भाई लोग वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। उससे होता क्या है, जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप फ़ोटो में देख सकते हैं इसका जो मास्टर जंपर है वो मैं यहाँ से उठा के करने वाला हूँ। और इसमें आपको जो एक ट्रैक पे आप देख रहे होंगे इसका जंपर मैंने नहीं बताया है, तो वो नो कनेक्शन होता है, उस पर आपको रीडिंग आती है तब भी सही है, और अगर नहीं भी आती है तो कोई दिक्कत नहीं है, उस पर आपको कोई जंपर करने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो यहाँ से हम जंपर करके और वहाँ पे ले जाएंगे, देख सकते हैं आप लोग, ठीक है। इस पे जो एक पिन पे आपको जंपर नहीं दिखाएगा क्योंकि उसका जंपर करना कोई मतलब नहीं बनता, ठीक है। तो उस पर रीडिंग आए तब भी सही है और अगर नहीं आए तब भी कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो <clears throat> चलिए फटाफट से इसे जंपर कर देते हैं यहाँ पे। और उस फ़ोटो को, जंपर फ़ोटो को आप लोग अगर बड़ा अगर देखना चाहते हो, फ़ोटो को और बड़ा देखना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस फ़ोटो का लिंक होगा, उस लिंक पे आप क्लिक करके डायरेक्ट फ़ोटो आपके फ़ोन स्क्रीन पे बड़ा हो जाएगा। तो उससे आपको बहुत ही क्लियर तरीके से दिख जाएगा कि कौन सी ट्रैक कहाँ तक जाती है और उसका जंपर आपको कहाँ लगाना है, ठीक है। तो ये जंपर मैंने यहाँ पे लगा दिया है और एक बार हम मल्टीमीटर से यहाँ भी चेक कर लेंगे। अब यहाँ पे जो रीडिंग पहले नहीं मिल रही थी वो रीडिंग आती है या नहीं आती है। तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, मल्टीमीटर के आवाज़ पे ध्यान मत देना, आप लोग रीडिंग पे ध्यान देना, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे रीडिंग आ चुकी है चार सौ पिचहत्तर, ठीक है। और इस पर रीडिंग नहीं भी आएगी तो कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और इस पर आ रही है, इस पर आ रही है, इस पर आ रही है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप जो चार नंबर वाली पिन है इस पर आपको अगर रीडिंग नहीं भी मिलती है तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, और रीडिंग आती भी है तब भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उस पर आपको कोई जंपर नहीं करना है। बाकी उनमें से दूसरी अगर ट्रैक अगर मिस है तो आपको ये जंपर जो फ़ोटो में मैंने दिखाया है वो आपको कर लेना है, और उसके बाद जो ये इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए जंपर हमने लगा लिया है। अब सिम कार्ड लगा के हम एक बार फ़ोन को ऑन करके चेक करते हैं कि इसमें जो इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम थी वो अब सॉल्व होती है या नहीं, ठीक है। तो बैटरी को फटाक से लगा देते हैं और मोबाइल को करते हैं ऑन। और वीडियो को अभी तक जिसने भी लाइक नहीं किया यार, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और बार-बार आपको यही बात बोलना पड़ता है, चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना ताकि जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड होती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता है। और अगर आप लोग मोबाइल रिपेयरिंग के वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो मोबाइल को ऑन किया है, अब इसे ऑन होने में थोड़ा सा पाँच छः सेकंड का टाइम लगेगा, तो जब तक वेट करेंगे।
तो मोबाइल ऑन हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पे जो पहले इंसर्ट सिम की जो प्रॉब्लम थी वो अब ख़त्म हो चुकी है। जियो फोर जी आ चुका है, वोल्टी लिखा सब कुछ आ चुका है। इसमें जो इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम थी वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो चुकी है इस मास्टर जंपर की मदद से, ठीक है। तो आप लोग भी इस तरीके से jio f220 की अगर इंसर्ट सिम की प्रॉब्लम है तो आप ये फ़ोटो देख सकते हैं। इस फ़ोटो को बड़े रूप में देखना चाहते हैं तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वहाँ क्लिक कर देना तो फ़ोटो बड़ा हो के आपकी फ़ोन स्क्रीन पे आ जाएगा। तो भाई लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।